नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग। Fantasy Talent HuB YouTube channel में आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों वीडियो में साउथ अफ्रीका टी ट्वेंटी के पहले सेमीफाइनल मैच के बारे में बात करेंगे। प्रिटोरिया और पार्ल के बीच में यह मैच होगा। डिटेल में समझाऊंगा कि किस प्लेयर पर कितना फोकस करना है। लास्ट मैच जो हुआ था वो भी इन दोनों टीमों के बीच में था। क्या वो परफॉर्मेंस फिर से रिपीट होगा? नया प्लेयर आएगा जो स्कोर करके देगा। सबसे जरूरी है इस ग्राउंड का पिच रिपोर्ट, वो समझिएगा। उसके बाद आप खुद से एक बेहतर कॉम्बिनेशन तैयार कर पाएंगे और इस ग्राउंड पर कौन कैसा कर सकता है उस पर भी डिस्कशन होगा। तो चलिए शुरुआत कर लेते हैं। सबसे पहले दोस्तों ज़रूरी काम है वीडियो को लाइक करने का। आप लोग लाइक करोगे मज़ा आता है, ज़्यादा लाइक्स होते हैं और ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है आने वाली वीडियोस के लिए। तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, कॉमेंट करके बताना वीडियो कैसा लगा, और जो लोग नए हैं वो पहले वीडियो को सुन लें। और दोस्तों जो हमारा फाइनल अपडेट है आज, दोस्तों कल तो हमने बांग्लादेश प्रीमियर लीग की टीम भी आपको प्रोवाइड कराई थी, पिछले कुछ दिनों से नहीं आ रही थी लेकिन अब आएगी। आज के मैच की भी टीम्स मिलेंगी आपको, और साथ ही साथ जो भी अच्छे मैचेस हैं उनकी टीम भी आपको हम Telegram पर प्रोवाइड कराते हैं। तो अगर आप लोग Telegram पे नहीं हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो पहला लिंक है उस पर क्लिक करके हमें ज्वाइन करना। और दोस्तों मैं बार बार और हर बार आप लोगों से एक बात कहता हूं कि किसी को भी एक रुपये देने की ज़रूरत नहीं, और अगर मेरे नाम से कोई आपसे पैसे मांग रहा है तो उसे मत दीजिएगा। मैं क्लियर यहाँ पर बात कर रहा हूँ कि मत दीजिएगा, एक रुपया भी किसी को नहीं देना है। जब तक दोस्तों मैं अपने पर्टिकुलर यूट्यूब चैनल पर आकर आपसे ना कह दूं कि मुझे चाहिए, तब तक किसी को मत दीजिएगा। चलिए बात कर लेते हैं वेन्यू के बारे में। मैच होगा द वंडर्स स्टेडियम जोहानिसबर्ग में। इस मैदान पर टोटल 43 मैचेस खेले गए हैं, जिनमें से 25 बार पहले बैटिंग करने वाली टीम ने मैच को विन किया है और 18 बार सेकंड बैटिंग करने वाली टीम मैच को विन कर पाई है। दोस्तों मैच दोस्तों ये वाला जो है ना, यहाँ पे जो टीम टॉस जीतेगी वो पहले बल्लेबाजी का फैसला कर सकती है। और यहाँ पे जो नॉर्मली स्कोर आपको देखने मिलता है दोस्तों वो होता है लगभग 160 के आसपास का पहली पारी में। सेकंड इनिंग में यहाँ पर स्पिनर्स का रोल थोड़ा सा बढ़ जाता है, इसीलिए बैटिंग करना थोड़ा सा मुश्किल नजर आता है और बल्लेबाज उतना बेहतर नहीं कर पाते हैं। यहाँ आपको दिखाता हूँ, अभी जो चार मैचेस इस सीजन में खेले गए हैं उनमें से तीन बार पहले बैटिंग करने वाली टीम ने मैच को विन किया है। लेकिन इसमें भी एक खास बात है कि सारे जो मैचेस हैं वो जोहानिसबर्ग ने जीते थे। ये देखिएगा, जोहानिसबर्ग, जोहानिसबर्ग, ये मैच जोहानिसबर्ग और ये भी जोहानिसबर्ग के खाते में गया था। और दोस्तों अभी लेकिन जो दोनों टीमें हैं वो अलग-अलग हैं, तो यहाँ पे आपको देखना ये है कि कौन सी टीम सेकंड इनिंग में गेंदबाजी कर रही है उसको थोड़ा सा बेनिफिट मिल सकता है, और अगर उसके पास क्वालिटी स्पिनर है तो उसे ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। अगर उसके पास क्वालिटी स्पिनर्स नहीं है तो मैच लगभग आपको बराबर देखने मिलेगा, इस बात का ध्यान रखिएगा। अब यहाँ पे आपको मैं ऐसा दिखाता हूँ कि सेकंड इनिंग में स्पिनर्स का रोल क्यों बढ़ रहा है और कैसा आपको दिख रहा है। यहाँ पे देखिएगा, जो पिछला मैच हुआ था वहां पर भी आप क्या देखेंगे, सेकंड इनिंग में आके छह विकेट स्पिनर्स को मिले। उसके पहले यहाँ पे तीन विकेट स्पिनर्स के खाते में आए थे। ये वाला मैच जरूर विकेटलेस था और यहाँ पर आप देखिएगा चार विकेट जो है स्पिनर्स के खाते में हमने देखे। हल्के से क्रैक्स आपको यहाँ पे देखने मिल रहे हैं। अगर किसी नए विकेट पर मैच होता है तो एक अलग बात है, अगर सेम विकेट पर मैच खेला जाएगा तो ये मान के चलिएगा कि आपको सेकंड इनिंग में स्पिनर्स का रोल देखने मिल जाएगा। तो ऐसे में आप चाहो तो स्पिनर्स को अपना वाइस कैप्टन कैप्टन पिक कर सकते हो अगर कोई क्वालिटी स्पिनर है तो। अब यहाँ पे पावर प्ले में पहली पारी में दो विकेट है, यहाँ कोई विकेट नहीं गया, यहाँ पे तीन विकेट थे और इसके नीचे अगर आप आएंगे तो यहाँ पर भी कोई विकेट हमने नहीं देखा। तो पहली पारी में विकेट जाने के चांसेस 50-50 आपको नजर आएंगे। जरूरी नहीं है कि आपको पहली पारी में पावर प्ले में विकेट देखने मिले। और यहाँ पे आप एक को एक चीज और देखिएगा, यहाँ पे नंबर तीन के बल्लेबाज डुप्ले ने 81 का स्कोर किया था। यहाँ ओपन करने आए डुप्लेसी ने 92 का स्कोर किया। यहाँ पे हेनरिक क्लासेन नंबर पांच खेल रहे थे फिर भी पैंसठ का स्कोर किया और यहाँ पे डुप्लोय ने 75 का स्कोर किया। तो इस मैदान के ऊपर जो टीम पहले बैटिंग कर रही है उसके टॉप थ्री का बल्लेबाज आपको थोड़ा बेहतर करके दे सकता है और साथ ही साथ बेहतर में इतना बेहतर हो जाएगा कि लगभग 60 से ऊपर तक का स्कोर आप उससे देख सकते हो। ऐसे में आप चाहो तो उसे अपना कैप्टन और वाइस कैप्टन पिक कर सकते हो। दोनों टीमों के पास में टॉप ऑर्डर में कुछ क्वालिटी प्लेयर्स हैं जिन्हें आप अपना कैप्टन वाइस कैप्टन बिल्कुल बना सकते हैं, सिर्फ स्मॉल लीग में नहीं जीएल के अंदर भी। सेकेंड इनिंग की बात कर लेते हैं। यहाँ पे ब्रेविस ने 27 किया था, नंबर चार खेल रहे थे। यहाँ बबूमा ने 50 किया था, यहाँ डुप्लेसी ने 113 किया और यहाँ पे सॉल्ट ने एक उनतीस रनों का स्कोर किया था। दोस्तों यहाँ पर भी आप क्या देख रहे हो कि टॉप ऑर्डर ने बेहतर किया है। सिर्फ लास्ट वाला मैच अगर हटा दिया जाए जहां पे नंबर चार बैटिंग करते हुए ब्रेविस ने 27 का स्कोर किया था। यहाँ ऐसा क्यों देखने मिल रहा है? क्योंकि दोस्तों सेकंड इनिंग में जब स्पिनर्स का रोल थोड़ा सा बड़ा है तो वहां बैटिंग करना मुश्किल हुआ। जब तक फास्ट बॉलर्स गेंदबाजी कर रहे थे टॉप ऑर्डर ने स्कोर किया, जैसे ही स्पिनर्स आए बैटिंग करना मुश्किल हुआ और फिर विकेट जाना शुरू हुए थे। तो दोस्तों ये इस ग्राउंड की खासियत अभी तक तो हमने देखी है। बाकी आज जो पिच होगी, जो रिपोर्ट हमें मिलेगी वो मैं आपको Telegram पर शेयर कर ही देता हूं, वहां से आपको क्लियर हो ही जाएगा कि आपको क्या करना है। लेकिन इन बातों का जरूर ध्यान रखिएगा कि सेकंड इनिंग में स्पिनर्स को आप पिक कर सकते हैं और अच्छा खासा स्कोर आपको यहाँ पे देखने मिल रहा है, खासतौर से पहली पारी के अंदर एक सौ अड़सठ, एक सौ अठहत्तर, एक सौ साठ और एक सौ नवासी। अब मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ टोटल करके, तो आप देखिएगा पहली पारी में सत्रह विकेट जो है वो फास्ट बॉलर्स को मिले हैं, सात विकेट जो है वो गए हैं स्पिनर के खाते में। ये पहली पारी की कहानी है। दूसरी पारी में आप देखेंगे पंद्रह विकेट जो है फास्ट बॉलर्स को मिले हैं और तेरह विकेट जो है वो स्पिनर्स के खाते में है। मतलब सीधा सीधा आपको छह विकेट ज्यादा नजर आएंगे स्पिनर के सेकंड इनिंग में और फास्ट बॉलर्स के दो विकेट कम हुए हैं, इस बात का ध्यान रखिएगा। और टोटल विकेट कितने हैं टोटल विकेट अगर आप देखेंगे तो यहाँ आपको मिलेंगे 24 विकेट पहली पारी में और सेकंड इनिंग में लगभग आपको पाँच तीन आठ और एक दो मतलब 28 विकेट नजर आएंगे। तो विकेट्स का ज़्यादा कुछ खास अंतर नहीं है। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे दोनों टीमों के हेड टू हेड परफॉर्मेंस के बारे में। समझ में आ गया होगा ग्राउंड रिकॉर्ड, तो दोस्तों एक कमेंट करके बता दीजिएगा और साथ ही साथ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अब बात करते हैं दोनों टीमों के हेड टू हेड परफॉर्मेंस के बारे में। दोनों टीमें दो मैचेस खेल चुकी हैं और इन दोनों मैचेस में देखा जाए तो एक बार प्रिटोरिया ने तो एक बार पर्ल ने मैच को विन किया है, लेकिन दोनों मैचेस थे वो अच्छे स्कोरिंग मैच थे। यहाँ पे 226 का स्कोर बना, हालांकि ये तो ग्राउंड ही बहुत अच्छा था, और ये वाला जो मैच था एक सौ अट्ठावन बना, यहाँ पर भी एक डिसेंट स्कोर आप कह सकते हो। इस मैच में सॉल्ट का उनतालीस था, कुशल मेंडिस का अस्सी था और कुशल मेंडिस ने यहाँ पे सैंतीस किया था। मतलब इन गेंदबाजों को खेलना पसंद कर रहे हैं कुशल मेंडिस। इसके बाद हैं दोस्तों कॉलिन इनग्राम जिन्होंने इकतालीस का स्कोर किया, जिमी नीशम बाईस रन प्लस तीन विकेट और प्रिटोरियस के दो विकेट थे, आदिल रशीद ने दो विकेट निकाले। यहाँ पे दोस्तों कुशल मेंडिस के सैंतीस है, थनजी ब्रायन के 53, जिमी नीशम के 21 और Will Jack ने दो विकेट निकाले थे। तो विहान लूबे 29, जॉस बटलर फिर से रिपीट हुए, डेविड मिलर 28 और फेरिस्को एडम्स ने दो विकेट निकाले थे। अब हम बात करते हैं दोस्तों दोनों टीम्स के बारे में और कौन से ऐसे प्लेयर है जो इस मैदान पर बेहतर कर सकते हैं। सबसे पहला नाम है दोस्तों कुशल मेंडिस का। कुशल मेंडिस ओपन करने आएंगे। लास्ट मैच बहुत अच्छी बैटिंग की, 80 का स्कोर किया, यही टीम थी सामने वाली। और इनका अगर हम पिछले एक साल का रिकॉर्ड देखें तो 33 का एवरेज है, चार बार 50 से ऊपर का स्कोर है। दोनों पारियों में आपको दो दो पचास मिल जाएंगे। और दोस्तों कुशल मेंडिस जो है वो स्पिन को काफ़ी हद तक ठीक खेल सकते हैं। अगर हम बात करें लेग स्पिन ऑफ स्पिनर की, क्योंकि दोस्तों आप एशियन कंडीशंस में देखते होंगे कि वहां पे स्पिनर्स आपको ज़्यादा खेलने मिलते हैं, तो कुशल मेंडिस से हम उम्मीद करेंगे कि अगर स्पिनर्स आते भी हैं तो ये उन्हें थोड़ा बेहतर खेल के देंगे। तो कुशल मेंडिस मेरे लिए कंफर्म पिक के तौर पर है। और देखा जाए तो इस टूर्नामेंट में किसी भी गेंदबाज ने उन्हें रिपीट आउट नहीं किया है अभी तक। और लेफ्ट आर्म चाइना में जिन्हें जो कि इन्हें थोड़ा परेशान करते हैं, लेकिन लेफ्ट आर्म चाइना मैन अभी आपको सामने वाली टीम में देखने नहीं मिल पाएगा। इसके बाद अगला नाम है दोस्तों फिल सॉल्ट का। फिल सॉल्ट की अगर बात करते हैं तो इन्होंने लास्ट मैच में उनतालीस का स्कोर किया क्योंकि बैटिंग विकेट था और 40 पारी 1015 रन 28 का एवरेज है। छह बार इनका 50 से ऊपर का स्कोर है जो कि इन्होंने पहले बैटिंग करते हुए किया, मतलब पहले बैटिंग करते हुए ज़्यादा स्पेशल हो जाते हैं। सेकंड बैटिंग करते हुए अगर आप इनका रिकॉर्ड देखोगे, जो आप एक पचास देख रहे हो जो कि इन्होंने इसी सीजन में की है, बाकी अगर आप इनका बचे हुए मैचेस में परफॉर्मेंस देखोगे, जो लोग नए हैं उन्हें बता दूं कि मैंने जो ब्रैकेट जो कोष्टक के अंदर मैंने नंबर लिखे हुए हैं, जैसे ये वाला है, ये वाला है, ये वाला, ये फर्स्ट इनिंग का परफॉर्मेंस है, और जो बिना कोष्टक मतलब बिना ब्रैकेट के हैं वो सेकंड इनिंग का परफॉर्मेंस है। तो आप देखिएगा एक नौ जीरो, ये एक पचास था, फिर ट्वेंटी नाइन। तो सेकंड इनिंग में जो इनका परफॉर्मेंस आप देख रहे हैं उनमें जो इन्होंने पांच पारियां खेली हैं उनमें से एक ही एक ऐसा स्कोर है जो कि थोड़ा बेहतर है, बाकी चार स्कोर एवरेज या एवरेज से कम के हैं।
ऐसा ही दोस्तों ध्यान रखिएगा, क्योंकि जो इनका रिकॉर्ड है यही कहता है कि सेकंड इनिंग में इनका लगभग 20 के आसपास एवरेज रहता है। और दो बार इन्हें राइट आर्म मीडियम, दो बार लेफ्ट आर्म मीडियम आउट कर चुका है। बाकी अगर इनकी कमजोरियों की बात करें तो लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स गेंदबाज इन्हें परेशान करता है। दोस्तों बी जॉन फॉर्च्यून ये आपको पावर प्ले में गेंदबाजी करते हुए भी नजर आ सकते हैं। इसके बाद दोस्तों अगला नाम है थेनिस डी ब्रायन का। थेनिस डी ब्रायन की अगर हम चर्चा करें तो इन्होंने 21 पारी 410 रनों का स्कोर किया है और जिस तरीके से मैंने इन्हें बैटिंग करते हुए देखा है, लगता नहीं कि ये कुछ बेहतर बार बार करके आपको दे पाएंगे। दो बार 50 से ऊपर का स्कोर है जो कि इन्होंने पहले बैटिंग करते हुए लगाया था। और इसके बाद अगर हम देखें तो राइट आर्म मीडियम इन्हें ऑलरेडी पांच बार आउट कर चुका है और राइट आर्म मीडियम ही इनकी कमजोरी भी है। 20 का एवरेज है राइट आर्म मीडियम के सामने। और यहाँ पे आप देखेंगे कोडी यूसुफ मिलेंगे, एवरेज गेंदबाज हैं, और एंडल फेलिकायो आपको मिलेंगे, ये थोड़े से बेहतर गेंदबाज हैं। फिर नंबर चार रायले रोशो। रायले रोशो ने इस पूरे टूर्नामेंट में सिर्फ एक ही ऐसी पारी खेली है जहां पे इन्होंने 40 का स्कोर किया, बाकी मैचेस में फ्लॉप रहे। और उनचास पारी 1222 रन 27 का एवरेज है, 11 बार 50 से ऊपर का स्कोर किया है। पहले बैटिंग करते हुए 6.50 है, सेकंड बैटिंग करते हुए पांच बार 50 से ऊपर का स्कोर है और राइट आर्म फास्ट बॉलर के सामने इनका 13 का एवरेज रहता है। लुंगी एनगिडी जो कि इस तरह की गेंदबाजी करते हैं। दूसरी दोस्तों आप यहाँ पे देखोगे राइट आर्म मीडियम पांच बार आउट कर चुका है, तो राइट आर्म मीडियम भी इन्हें बराबर परेशान करने वाला है। इसके बाद कॉलिन इनग्राम है जिन्होंने लास्ट मैच में ही 41 रनों का स्कोर किया, साथ में गेंदबाजी भी की थी, विकेट नहीं मिला है। लेफ्ट हैंड बैटिंग करते हैं, 24 पारी पाँच रन, 27 का एवरेज है, चार बार 50 से ऊपर का स्कोर है जो कि इन्होंने सेकंड बैटिंग करते हुए तीन पचास इनके बैट से निकले हैं। और यहाँ अगर देखें तो राइट आर्म ऑफ ब्रेक के सामने इनका 19 का एवरेज है। अभी जो सामने टीम है आपको उसके पास कोई भी राइट आर्म ऑफ ब्रेक नजर नहीं आएगा, तो ये इनके लिए प्लस पॉइंट है, ये आपको बेहतर करके दे सकते हैं। फिर है दोस्तों यहाँ पे जिमी नीशम। जिमी नीशम हर एक मैच में अच्छा परफॉर्मेंस करके अपनी टीम को दे रहा है, बल्लेबाजी कर रहे हैं, साथ में गेंदबाजी भी आपको करके दे रहे हैं। अभी तक इन्होंने 29 पारियों में 522 रन प्लस दो पचास किए हैं और दोनों पारियों में एक एक पचास है और साथ में 31 पारियों में 28 विकेट निकाल चुके हैं। पिछले तीन मैच इनके ऐसे रहे जहां पे इन्हें विकेट लगातार मिले हैं। यहां से देखिएगा ये तीनों मैचेस में इनके खाते में विकेट आए हैं और इनके ओवर्स भी इंक्रीज हुए हैं। पहले टीम जहां इनसे एक ओवर करा रही थी, अब दो से तीन ओवर तक टीम से इनसे करा रही है। तो ऐसे में वाइस कैप्टनसी के लिए एक अच्छे ऑप्शन है और थोड़ी बहुत अगर बैटिंग कर देते हैं, जैसे लास्ट मैच में इन्होंने 20-22 रनों का स्कोर किया था, अगर वैसा कुछ करते हैं तो आपके लिए कैप्टनसी की भी अच्छी चॉइस बन सकते हैं। यहाँ पर नंबर सात पर आपके लिए है मिगल प्रिटोरियस, जिन्होंने 25 पारी में 27 विकेट निकाले हैं। पहले गेंदबाजी करते हुए 12 विकेट है, सेकंड गेंदबाजी करते हुए 15 विकेट इनके खाते में दर्ज है।
और इसके बाद एस मुत्तुस्वामी है। एस मुत्तुस्वामी का रोल अभी तक उतना ज़्यादा नहीं था, लेकिन अगर पिच ने टर्न लिया तो एस मुत्तुस्वामी आपको गेंदबाजी करते हुए नजर आएंगे बाकायदा, और हो सकता है कि इनको विकेट भी देखने मिल जाए। तो दो पारियों में तीन विकेट इनके खाते में दर्ज है। फिर इसके बाद एनरिक नॉर्किया है, इन्होंने लगातार बेहतर गेंदबाजी की है। पंद्रह पारी पच्चीस विकेट ये निकाल चुके हैं, जिसमें पहले गेंदबाजी करते हुए चौदह विकेट है और सेकंड गेंदबाजी करते हुए इनके पास में ग्यारह विकेट है। और ईथन बॉच जिन्होंने दस में बारह विकेट निकाले हैं, पिछले कुछ मैचेस इनके उतने अच्छे रहे नहीं, बाकी इस स्टार्टिंग इनकी बहुत अच्छी हुई थी। लास्ट मैच देखा जाए विकेट लेस रहे, पहले गेंदबाजी करते हुए नौ विकेट इनके पास में है, सेकंड गेंदबाजी करते हुए तीन विकेट ये निकाल चुके हैं। और अंत में है दोस्तों आदिल रशीद। आदिल रशीद पर बहुत कम लोग फोकस कर रहे हैं, लेकिन बंदा लगातार परफॉर्मेंस करके दे रहा है। आप देखिएगा दो विकेट यहाँ निकाले, यहाँ विकेट लेस थे, फिर दो एक एक दो दो, लगातार विकेट निकाल रहे हैं। उसके बावजूद भी इनका जो परसेंटेज है वो पच्चीस या तीस या चालीस के आसपास ही आपको देखने मिलता है। चौबीस पारी छब्बीस विकेट है। इस मैच में अगर सेकंड इनिंग में गेंदबाजी करते हैं तो थोड़ा सा फोकस ज़रूर रखिएगा। आप चाहो तो कम से कम दो विकेट के लिए टीम में पिक कर सकते हो। और अब बात करते हैं दोस्तों दूसरी टीम के बारे में। उम्मीद करता हूं कि यहाँ तक आपको सब कुछ क्लियर हुआ होगा। और अगर हम बात करते हैं इस टीम के जीएल और स्मॉल लीग के पिक्स के बारे में, मैं आपको वो भी बता देता हूँ। तो सबसे पहले ऊपर से ही शुरुआत करेंगे। तो यहाँ जो आपके पास पहला नाम है कुशल मेंडिस का, ये स्मॉल लीग जीएल दोनों में आपके लिए कंपलसरी वाले प्लेयर है। फिल सॉल्ट स्पेशली जीएल के लिए स्मॉल लीग में आप इनको रखें ना रखें चल जाएगा, लेकिन जीएल में ट्राई कर सकते हो। फिर आपके पास दोस्तों तीसरे नंबर पे नाम है थेनिस डी ब्रायन का, अभी के लिए अवॉइड करूंगा इन्हें मैं। रायले ratio अभी उतना कुछ खास नहीं कर रहे हैं तो इनको भी हम छोड़ के चल सकते हैं। फिर कॉलिन इनग्राम आपके जीएल के लिए अच्छे पिक है, ये तीसरा ऐसा प्लेयर है। Jimmy Neesham small league GL दोनों में काम आएंगे। मिगल प्रेटोरियस ग्रैंड लीग में, इसके बाद एनरिक नॉर्के आपके स्मॉल लीग जीएल दोनों में आपके काम आएंगे। और आदिल रशीद सेकंड इनिंग में गेंदबाजी करते हैं तो स्मॉल लीग में भी काम आएंगे, वैसे जीएल के लिए अच्छे पिक है। और ईथन बॉच अभी के लिए फिफ्टी फिफ्टी वाले प्लेयर है, रखा रखो नहीं रखो काम चल सकता है। अगर आपके पास कोई दूसरा ऑप्शन नहीं है तो आप ईथन बॉच को ट्राई कर सकते हैं। अब बात करते हैं यहाँ से दूसरी टीम पर्ल रॉयल्स के बारे में। पहला नाम है जैसन रॉय का। जैसन रॉय दोस्तों फिर से फ्लॉप होते हुए नजर आ रहा है, दस आठ इक्कीस आपको कुछ ऐसे स्कोर नजर आएंगे। बीच में जो एक मैच रद्द हुआ था उसमें पचास लगा दिया था और तीस पारी में सात सौ पैंतालीस रन है, पांच बार पचास से ऊपर का स्कोर है। अभी हाल फिलहाल में जीएल में आप इनको ट्राई कर सकते हो, वैसे स्मॉल में भी रखा ही जाएगा लेकिन खास तौर से जीएल में आपके काम आएंगे। तीन पचास सेकंड बैटिंग करते हुए किए हैं। इनको लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर से समस्या होती है, पाँच का एवरेज है। अभी कोई लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर है नहीं सामने वाली टीम के पास में, ना ही लेफ्ट आर्म मीडियम है। और वैसे इन्हें चार बार राइट आर्म मीडियम इस टूर्नामेंट के अंदर आउट कर चुका है। फिर आते हैं दोस्तों पॉल स्टर्लिंग पे। पॉल स्टर्लिंग ने 19 रनों का जो स्कोर किया था, इसमें एक छक्का और शायद दो चौके शामिल थे। बड़ी अच्छी बैटिंग कर रहे थे क्योंकि बैटिंग विकेट था। यहाँ पे दोस्तों मैं बता दूं कि पॉल स्टर्लिंग जो प्लेयर है वो मिस और हिट वाले प्लेयर है। अगर बैट पर बॉल आता रहा तो स्कोर मिलता रहेगा, जैसे ही बैट पर बॉल आना बंद हो जाएगा वैसे ही अपना विकेट फेंक कर चले जाएंगे। तैंतीस पारी सात सौ पिचहत्तर रन, छह बार पचास से ऊपर का स्कोर है, एक सौ छियालीस का स्ट्राइक रेट है, दोनों पारियों में तीन तीन पचास है, लेकिन जो ज़्यादा बेहतर स्कोर है वो पहले बैटिंग करते हुए है। और इनको दिक्कत है लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर से, लेफ्ट आर्म मीडियम से। फिर आपको मिलेंगे यहाँ पे ऑर्थोडॉक्स गेंदबाज के सामने दस का एवरेज है और राइट आर्म फास्ट बॉलर के सामने ग्यारह का एवरेज है। पिछले मैच में भी राइट आर्म फास्ट बॉलर ने ही आउट किया था और ईथन बॉच एंड एनरिक नॉर्किया और एस मुत्तुस्वामी, ये वो तीन गेंदबाज हैं जो इन्हें परेशान कर सकते हैं। ये दोनों फास्ट बॉलर हैं और ये ऑर्थोडॉक्स हैं। इसके बाद जॉश बटलर, इनकी कोई वीकनेस है नहीं, हर मैच में स्कोर करते हैं, तो आंख बंद करके लोग इन्हें कैप्टन बनाने ही वाले हैं, तो इनके बारे में ज़्यादा चर्चा करने की आवश्यकता है नहीं मेरे ख्याल से। बत्तीस पारी चार सौ चौदह सौ तिरसठ रन, पचास का एवरेज है और दस बार पचास पहले बैटिंग करते हुए और साथ में चार शतक टी ट्वेंटी क्रिकेट में पिछले एक साल में लगा चुके हैं। पहले बैटिंग करते हुए छः पचास और सेकंड बैटिंग करते हुए चार बार पचास से ऊपर का स्कोर है। इस टूर्नामेंट में तीन बार राइट आर्म मीडियम ने आउट किया, बाकी इनकी कोई समस्या है नहीं, तो ये स्कोर करके आपको देंगे। ये आपके स्मॉल जीएल दोनों में काम आएंगे। पॉल स्टर्लिंग वैसे तो दोस्तों आप स्मॉल लीग में पिक कर सकते हो क्योंकि आपके पास दूसरे कोई ऑप्शन है नहीं, लेकिन ये खास तौर से आपके जीएल वाले पिक हैं। और इसके बाद नंबर चार पर हम आते हैं मिचेल वैन ब्यूरन पे। इन्होंने चार में बत्तीस किया है, तो क्या बात करूंगा इनके बारे में दोस्तों, सिर्फ चार ही मैच खेले हैं, बत्तीस का स्कोर क्या है, एक भी मैच ऐसा नहीं गया जहां पे कुछ कमाल धमाल किया हो। तो अभी हाल फिलहाल में ना तो स्मॉल लीग में ना जीएल में मेरी टीम में जगह बना पाएंगे। इसके बाद इयन मॉर्गन, इयन मॉर्गन ये जो आप एक चौंसठ का स्कोर देख रहे हैं, ये एक पचास निकला है पिछले एक से दो सालों में। बयालीस पारी छः सौ अस्सी रन, अट्ठारह का एवरेज है, रिस्क है, बैटिंग डाउन नीचे भी जा सकता है, इस बात का ध्यान रखिएगा। बाकी प्लेयर ठीक है अब, लेकिन अभी के लिए स्मॉल लीग में तो जगह नहीं बना पाएंगे, जीएल में एकाधिक टीम में रख सकते हो। और इनके अगर हम कमजोरियों की बात करें तो राइट आर्म फास्ट बॉलर इन्हें परेशान करते हैं, एनरिक नोर्किया, ईथन बॉच आपको मिलेंगे और ऑफ ब्रेक के सामने भी इनका उन्नीस का एवरेज है, अभी कोई ऑफ ब्रेक है नहीं तो वो इनको बेनिफिट दे सकता है। इसके बाद डेविड मिलर है, यहाँ उनतालीस पारी नौ सौ पंद्रह रन, इकतालीस का एवरेज है। दोस्तों बैटिंग डाउन अगर ऊपर जाए तो अच्छा ऑप्शन रहेगा, अगर जिस नंबर पे अभी दिखा रहे हैं इस नंबर पर ही खेलते हैं तो नुकसान हो सकता है। वैसे ये आपके जीएल के लिए स्पेशल पिक है, स्मॉल लीग में आप अभी इनको अवॉइड कर सकते हैं अगर खास तौर से टीम सेकंड बैटिंग कर रही है तो। इन्हें तीन बार राइट आर्म मीडियम ने आउट किया। वैसे कमजोरी देखी जाए तो राइट आर्म फास्ट बॉलर और लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर इन्हें परेशान करता है, तो ये दोनों राइट आर्म फास्ट बॉलर यहाँ पर मौजूद हैं। गेंदबाजी में एंडल फेलिकायो है, 18 में 209 रन है, थोड़ी बहुत बैटिंग कर लेते हैं, हालांकि अभी तक उतनी अच्छी कुछ बैटिंग में किया नहीं, लेकिन गेंदबाजी में दोनों पारी दोनों मैचेस में विकेट निकाले हैं। 20 में 14 विकेट इनके खाते में दर्ज है। और इसके बाद लुंगी एनगिडी, एकमात्र मैच जहां पर विकेट नहीं मिला और तीन मैच ऐसे जहां पर एक विकेट निकाला, बाकी सभी में मिनिमम दो विकेट है। तो वाइस कैप्टनसी स्मॉल लीग में दी जा सकती है, क्योंकि अगर आपको सेफ 40 से 50 पॉइंट नज़र आते हैं तो आपके लिए दोस्तों वो बढ़िया ऑप्शन होता है, क्योंकि आपके पास में बल्लेबाजों पर आप उतना भरोसा नहीं दिखा पा रहे हैं, लेकिन गेंदबाजी में आप चाहते, अगर आपको दिख रहा है कि भाई बंदा 50 पॉइंट सेफ दे रहा है तो ट्राई कर सकते हो। 28 में 45 विकेट इनके पास में दर्ज है। स्पेशली ध्यान रखिएगा जब पहले गेंदबाजी कर रहे हो तो ही वाइस कैप्टनसी के लिए जाइएगा, क्योंकि वहां ये डेथ ओवर में भी गेंदबाजी करते हैं। इसके बाद कोडी यूसुफ है, राइट आर्म मीडियम, तीन पारी दो विकेट है। बी जॉन फॉर्च्यून, दोस्तों ये प्लेयर आपके लिए बेहतर पिक बन सकता है अगर स्पिन ट्रैक आपको देखने मिलता है सेकंड इनिंग के अंदर। हालांकि दोस्तों इस ग्राउंड की कहानी अभी तक तो यही रही है कि स्पिन ट्रैक देखने मिला है, तो फॉर्च्यून आपके काम आ सकते हैं। 27 में इकतीस विकेट है, जीएल में कैप्टन बना के देखिएगा। और अंत में इवन जॉन्स है, लेफ्ट आर्म मीडियम है, तीन दो और दो एक आपको नजर आएगा। दस पारी तेरह विकेट इनके खाते में दर्ज है और तीन और चार विकेट इनका हाईएस्ट है। अब चलिए दोस्तों कैप्टन वाइस कैप्टनसी पे चर्चा कर लेते हैं। ये आपको पावर प्ले और डेथ ओवर्स में गेंदबाजी करते हुए नजर आ सकते हैं। तो यहाँ पे कैप्टन और vice captain Buttler, Neesham and Ngidi, ये स्मॉल लीग के बहुत हद तक सेफ ऑप्शन है। और ग्रैंड लीग में फॉर्च्यून, मेंडिस और जेसन रॉय के साथ में जा सकते हो। टीम कॉम्बिनेशन आपको दिखा देते हैं। जिन लोगों ने Telegram ज्वाइन नहीं किया है, लिंक डिस्क्रिप्शन में आपका इंतजार कर रही है, जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। वहीं पर आपको Real11 और MyFab11 का लिंक भी मिलेगा, उस पर क्लिक करके भी आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए, कप्तान बटलर है, कुशल मेंडिस को टीम में पिक किया है और पॉल स्टिर्लिंग है, Rilee Rossouw, Jason Roy, Jimmy Neesham, Eoin Morgan, Adil Rashid, B Fortune, L Ngidi और एनरिक नॉर्किया हमारी टीम में जगह बना रहे हैं। टॉस के बाद दो चेंज करूंगा इस टीम में, जो मैं आपको क्लियर कर दूंगा टॉस के बाद में। वहां रहोगे आपको बेनिफिट मिल जाएगा, नहीं रहोगे आप बहुत कुछ मिस कर जाओगे। फ्री में अगर आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाती है तो ज्वाइन करने में हर्ज नहीं है। लिंक पता है आपको कहाँ है, जाके ज्वाइन कर सकते हैं। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद, जय भारत।